नमस्कार आप देख रहे हैं खबर सब तक इस वक्त हम सिवहर जिला के पिपराढ़ी थाना शेतर के धनकौल पंचायत हरपुर रहन गाओं में वाड नंबर 14 में इस वक्त हम उपस्तित हैं जहां कल दिनांग 13.09.2023 को समय करीब 10 बजे 14 वर्षिये लर्का अपने मा से कहता है हैं कि ममी हम विद्याले जा रहे हैं आपको बता दे वह विद्याले थाना शेतर का जनता मूझ विद्याले है जनता मूझ विद्याले में ही वह लर्का पढ़ने जाता था नौवी कलास का छात्र है उम्र 14 साल है उसके बाद विद्याले का समय जब खत्म हो जाता है मा अपने बच्चे का इंतजार कर रही होती है करीब पांच से छे बजे जब बच्चा घर नहीं आया तो बच्चे की मा ने अपने आस परोस के बच्चे जो इनके लड़के के साथ परने जाया करता था उनसे पूछा तो बताया कि इनका लड़का अपता एस्कूल गया ही नहीं है फिर क्या कुछ होता है सीधा हम उस मा से बात करते हैं जिसका चौदो वर्सी है बेटा कल दस बजे से ही विद्याले तो गया लेकिन विद्याले पहुचा नहीं सीधा चलते हैं उनके पास थोड़ा जोर से बोलिये क्या हुआ बेटा कितने बजे किया था आपका कि दस बजे कहां कि इसकोल कौन सा इसकोल कि परसवनी हाई इसकोल उसके बाद क्या हुआ उसके बाद गार नहीं लटके आए घर नहीं लटके आए तिर क्या कि आए सावत क्या कितना पैसा लेकर गिए कि पीस अजार पर लेकर गया बर तब सब था लड़ ए तो नहीं देखिह महीं है इसके बाद सबतर पता लगाते रहे हैं उस पता देखे चले हैं अभी तक पता नहीं चला है मुबाइल लंबर से फोन किया कहा कुछ पता हूँ वाइल लंबर से फोन किया बुला से हम कितने बज़े फोन किया है। एक जेर वजय करीमी फोन किया अपना अबा के पास अबा को बोला से पैसा, अबा बोला से पैसा ले ले लेना पैसा करेंगा पैसा काम है इजब्यसन कराना है इजब्यसन कराना है नहीं पहुंचार देटा मुहमत इब्राइन मा को बोलता है कि हम विदाले जा रहे हैं विदाले नहीं पोच्छता है समय से जब घर नहीं लोटता है तो जो बच्चे इबरान के साथ जो बच्चे यहां के बच्चे जो पढ़ते हैं उन बच्चों से जो है मा ने पूछा जिसमें बच्चों ने बताया कि इबरान विद्दाले पहुँचा ही नहीं उसके बाद देर बज़े के करीब इबरान अपने पिता को फोन करता है जिसमें तेरह सो रुपीए एडिमिशन फौरम भडने की बात करता है कि पापा हमको तेरह सो रुपीए भेज दीजिए उसके बाद इबरान से दुबारा बात नहीं होती है हालाकि उस नंबर पे फिर दुबारा परजन के दुबारा इबरान के पिता के दुबारा भी उस नंबर पे फिर से संपर्किया जाता है वह वेक्ति बताता है कि वो लड़का उसको डेर बजे के करीब मुजफरपुर के बड़े कल्यानी में मिला था जिसके हाथ में एक नया मोबाइल भी था तो उस वेक्ति ने बोला कि नया मोबाइल लिये हो कितने का मोबाइल है सिम नहीं है तुम अपने मोबाइल से ही बात कर लो उसने कहा कि अभी हम नया लिये ही है जिसमें बच्चे ने कहा कि 17-18 जार रुपय का है और आपको बतादें कि उस वेक्ति के नंबर से बात हुई उस मोबाईल नंबर पे अब तक बात हो रहा है। लेकिन वह यही बताया कि कल डेर बजे ही बच्चे के हाथ में नया मोबाइल था बैग टंगा हुआ था और हमसे बात हमारे नमबर से बात किया उसके बाद कहीं चला गया उस वेक्ति से अब तक बात हो रही है इस चैनल के माध्यम से आप जितने दर्सक देख रहे हूं इबर इस पिरित वेक्ति का नमबर भी हम देंगे अगर आप किसी को भी यह लरका दिखाई देता है तो उस नमबर पर संपर्क कर देंगे इसके लिए इबरान का परिवार आपको आभारवेक्ट करेगा खबर सब तक भी आभारवेक्ट करेगा हमारी अपील होगी कि इस वीडिय से एक अपील करता है कि बिटे सुबह का भूला हुआ साम को अगर घर लोट आए तो भूला नहीं करते उससे अपील करते हैं कि वह जहां भी अगर हम को अगर देख रहा हो तो हमारी अपील है कि आप अपने घर लोट जाओ